नमस्कार दोसों आप शवी का बहुत बहुत शवागते दोसो आपको बिता दी कि आने वाले अगले चेदनों के अंदर पतत्ते करों की चाल केशाह साथ आप शवी के जुनकाल में जो जो बदलाव हने वाले हैं जो बड़ी कमयाबी आपको मिलने वाली है चुनकर आपके भी होस उड़ाएंगे जिया दोस्तों आपकी उनकाल में वह बड़ी खुष्वरें कौन सी हैं जने जान कर आपके होस उड़ाएंगे जानने के दोसों वीडियो को शुरू से लेकर अंतर तक जरूर देख को बड़ी शुबलताओं की प्राप्ति होने वाली है तो दोस्तों अंत तक देखिएगा उश्य पहले दोस्तों जोविबाद वीडियो को लाइक करके कमेंड बॉक्ष में शच्चे मन से जय माताद लिखेगा गुरुजी का और अपनी मातारानी का शीदा सिर्वात और यदि आप चैनल पर भी नए है तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले शाथे बेल आइकन को प्रेश करके और परस्ट एक करते तो यदि दोस्तों वीडियो को प्रारब करते हैं दोस्तों यश्मे आप आराम करने तथा हलके फुलके मूड में रहेंगे गरागोचर आर्थिक दिर्शी से पूर्णता आपके पक्ष में होंगी और दोस्तों आपके आए मार्ग मेरी प्रास्तेस में होंगी दोस्तों नजीदी की दोस्तों रिष्तिदारों के शाथ खुशनमा शमय वहतित भी होगा और महत्पुन मुद्द्धों पर भी यह शमय बिचार भी मर्ष होने वाले हैं और इश्कुप्रांद दोस्तों यह शमय अगर आपकी शावधानी को लेकर बात करें तो दोस्तों यह शमय जो है संयुत परिवार में अलगाव जिसी बातों पर बिजार मश होगा कुछ बाद विवाद की स्तुधी भी बन सकती है दोस्तों यह जो आपके लिए शमय होंगे ध्यारी बना कर रखना आपके लिए उचित रहेगा गर के किशी व्यक्ति के स्वास कुलिकर चिंता भी रहेश शकती है और इश्क प्रांद आपके लिए शमय होंगे दोस्तों आपको बता दे कि युवाव दोवारा जर्वत से अधिक पेशा खर्च भी हो शकता है पेशे को समालना और योगते रिष्के से खर्च करना इनमें आपको शमय ध्यान देना चाहिए दोस्तों जिन लोगों को आर्थिक विश्य में अधिक परगती किया पेख्षा है दोस्तों उनको योग दिशा में अपनी महनत लाने की अवशकता इसमें होने वाली है और शिख प्राद दोस्तों हर एक बात पर अधिक ध्यान देना कि आपका अवशकता होगी तबी जा कर आपने काम को गती में लापाएंगे दोस्तों आपको बता दे कि यह अधिक्तम समय समाजिक तथा भारी गतिदियों में वायतित होगा अचानक से कोई महत्पुन काम बनने से मन में भी परिश्मता बने रहेगी परिश्मता शमंदी परिशा के लिए प्रियारश्ट बिद्यार्तियों के लिए शमय उत्तम है और इसको प्राहत दोस्तों एश्मे कभी कभी आप गुशे वा पिर गलत सब्दों के परियोग का नकार्तमक अश्वर आपके बच्चों पर भी पढ़ सकता है इसलिए दोस्तों अपनी बोल बाज में उचित सब्दों का चैर करें घर के वरिश्वर्टियों की शला को नदर अंदाज बिल्कुल न करें ये आपके लिए शमय बैतर होने वाले है और इसको प्राहत दोस्तों इसमय आपके शमयोंगे आपको बता दे कि दोस्तों आपके जिद्धी सभाव के करण आप मन चाही बात को मना पाएंगे लेकिन दोस्तों इसके वज़शे किसी को आप जो एक गहरी चोड़ भी पहुँचा सकते हैं अपने शब्दों का इस्तमाल करते समें ध्यान दे रहोगा दोस्तों आपको मिले हुए ज्यान और अपनी शमता की वज़शे आपका एंकार भी यश्मय बढ़ रहा है तो दोस्तों इने पर ध्यान रखें क्योंकि ये आपके भाईश के लिए नुक्षान दायक हो शकते हैं इसको प्रांद दोस्तों ये शमय आपके लिए जो समय होगे आपको बता दे कि ये शमय मिला जुला परवाव देने वाला शमय होगा दोस्तों ये दोपार के बाद पुर्णत इस्तिती जो है अनुकुल रहेगा बिद्यार्थियों को भी आशा के लुरूप पहिड़ा मिलने से आप जो है तराव मुलतियस में महसूस करेंगे जरत पढ़ने पर आपको अपने सुपचिंगतों से उचित मदद भी मिलने वाले हैं और इसको प्राद दोस्तों इसमें दिन की शुरुवात में कुछ प्रेशनियां भी रहने वाली है पर दोस्तों जल्दबाजी वा फिर भागुता में कोई भी निर्दे न ले इनकी वज़शे बना बनाया हुआ काम भी बिगड़ सकता है वागार या फिर महाँगा एलोक्ट्रोनिक उपरगर्ण खराब होने से खर्चे भी आ सकते हैं और दोस्तों इसको प्राद आपके लिए शुम्योंगे आपके दिंचरा के लिए जुसे मूंगे दोस्तों आपको बढ़ा दे कि परिवार में कोई उच्च सिक्षन या फिर विद्यस में नोकरी करने की एपक्षा रखता है तो दोस्तों उसके लिए कोई शायता की जरुद तो हो शकती है दोस्तों यश में दूसरों की आर्थिक जिसायता करने से पहले अपनी प्रस्तिती को भी जान लेना आपके लिए जरुरी होगा दोस्तों प्रिवार के लोगों के शाथ मरसिक स्वगरूप से जुड़े रहने की आप कोशिश करते रहें यह आपके लिए बैतर होगे इश्कुप्रांद दोस्तों यह शमय आपके लिए शमय होगे आपको बता दे कि दोस्तों कुछ शमय से जिस सुकुन की तलास आप कर रहे थे दोस्तों वह यह शमय हासिल हो जाएगा और आप आत्म चिंतन दोवरा अपने जिवन सेली में सुधार लाने की चेश्टा भी करेंगे दोस्तों घर के निर्मान शमंदी कोई रुकावा कारे भी पूरा हो शकता है तो दोस्तों उन्हें आप दोवरा शुरूर करने का जो समय होगा उच्ज़ समय होगा और इश्कुप्रांद येश्में आपको ध्यान रखना चाहिए कि जल्दबाजी में लिये हुए क्योई भी निर्ले गलत हो सकता है आपके कुछ सपने अधूरे रहने के वज़ेशे मन में थोड़ी से उदासी भी रहेगी दोस्तों ध्यान रखें कि जिस व्यक्ति पर आपको उस जज़्यादा भर्षा करते हैं वहीं व्यक्ति के शाथ विश्वास घात भी हो शकता है और इश्कुप्रांद आपके शमय होगे आपके दिंचरिया के लिए जो समय होगी दोस्तों आपको बदा दें कि जिस बात की प्रगिति की आपको अपक्षा आप एक्षा भी यह में नहीं थी ऐसी बात में प्रगिति आपको नजराएंगी परवार में खुशाली बरा बातारण बना रहेगा भाई बेर में संबंद सुधरने लगेंगे प्रॉप्रे से जुड़े सबी विवादों में भी जो भी समस्यात थे उनका निप्टारा होगा और इश्कुप्रांद दोस्तों आपके लिए शमय होगे अगर आपकी केरियर को लिकर बात करें तो दोस्तों ये शमय कार चित्र में आप किसी नए कार की रूप रेखा त्यार करने में भी सक्चाम रहेंगे तदा मनोबल परिणाम भी शमय आपको हासिल कर पाएंगे दोसे आपके लिए शमय होगे सिर्फ अपरे कारियों से समधित गोप्रतिनिता का पुर्ण ध्यान रखें दोस्तों यह में आप आर्शिंग मामलों में कुछ तंगी भरा जीवन भी रहाश रगता है और दोस्तों पुन रूप से आप यह में संतुष्ट उत्रा नहीं हो पाएंगे जितना आप आर्थिक समस्याओं को हल करना चाहते हैं लेकि दोस्तों आपक सबलदाओं को प्राप्ट करने वाले हैं और इश्कुप्राद दोस्तों यह में आपके वाविशाय के लिए जिसमोंगे आपको बता दें कि वाविशाय के अतिदियों में कुछ मंदी रहने वाली है प्रद्दू शकर्मियों का उचित सयूग आपके मनवल को बनाकर रखे है और इश्कुप्राद दोस्तों यह में आपके केरेर के लिए जिसमोंगे दोस्तों आपको बता दें कि वाविशाय के नजरिये से समय धंदाएक भी रहने वाला है अपने काम पर पूरी तरह से ध्यान को केंद्र दखें आपको महत्पुन अनुबंद यह में प्राप्त ह होने वाले हैं नई दिकी मित्रों के सयोग से आप जो अपने अधिकतर काम को पूरे करने में भी सक्चम रहेंगे दोस्तों पहली इंकम मिलने से यह वर्ग का और अधिक आत्मिश्वा से समय बढ़ने वाले हैं और अपने ध्यान को भी आप काम के प्रती केंद्रित यह में कर पाएंगे और इश्कुप्रान दोस्तों में आपके वाईशाय आपके केरियर के लिए जो समय होंगे दोस्तों आपको बता दे कि वाईशाय में यह में मुनाफा मुनाफा दायक इस्तियाम बनी हुई है इसलिए दोस्तों इधर उधर की बातों में ना उलजकर अपने का इसमें व्यक्तिकत समस्याओं का अशर पारिवरिक जुवन पर भी पड़ेगा धैरिय और श्विम बनाकर रखें प्रेम शंबन मर्यादित रखना आपके लिए जर्वी होगा इसको प्राहत दोस्वें आपके लव लाइफ के लिए श्रम होगे आपके प्रेम जुवन के कि दोस्तों आपको बता दें कि दिन भर की व्यस्ता के बाद पारिवरिक शर्दस्यों के शार्त समय वहतित करना शारी ठकान को भुला देगा प्रंतु पति-पत्नी में कोई नौक जोग भी संबह है तो दोस्तों इंदे अगर आप पचना चाहते हैं तो यसमें अपने वा लाइब के लिए और आपके पारेवरिक जोन के लिए अती उत्तम होंगे और इसके उप्रांद दोस्तों इसमें अगर आपकी स्वास जैनिस सेहत को लेकर बात करें तो दोस्तों इस तरियों को जोड़ों में दर्द या पिर इस तरह जिनित रोगों की वज़े से प्रिशा कर सकता है वयाम और योगा इसका उचीत इलाज होगा तो दोस्तों इने पर आप जरूर ध्यान दें इसको प्रांद दोस्तों में आपके श्वास करें होंगे आपको बता दें कि स्वास अंत में ठीक होगा सिर्फ गलत खानपमार्ण की वज़शे गैस हुआ फिर एसी डू परिवार को या फिर आपके घर की किसी सदस्यों को परिशाने में डालने की कोशिश करते हैं तो दोस्तों इस्वी में आपको यश्मी कौन सी उपाय को करना चाहिए दोस्तों इस्वी में आपको शनिवार की रात्री को शात लोंग लेकर उस पर अक्केश बार उसका नाम बोलकर फूक मारें और अगले ही दिन रविवार को इनको आप आग में जला दें यह पर्योग लगातार आप शाद बर करें इसे दोस्तों अभिष्ट व्यक्ति का वसीकरन होता है अगर कोई शत्रू आपको पहिशान कर रहा होता है तो दोस्तों वह शान भी हो जाएगा दोस दोस्तों और शादी दोस्तों और शेही अधिक जानकारी के लिए आप मारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को अधिक सब्सक्राइब करें शेयर करें धन्यवाद